अभी पागिस्तान पर क्या मोहबत की बढ़िया नजम सुनाई है अलांकि किसी जमाने के फास्ट बोलर रहे इम्रान खान अभी अभी चलेगे सब जाएंगे कुर्शियां सब की जाएंगी चाहे कोई कितनी भी तेज पहेंगता हो मूल मुद्दों से ध्यान हटाने की बाते की जा रही है और कुछ नहीं तो जटका और हलाल का ही मुद्दा जबकि बक्रिय की कोई रजामंदी नहीं पूछ रहे हो जिस कला का नाम लेकर जानते हो मेरे गाम के कभी की पंक्ति आई है राम अवत्यार त्यागी जहां मैं रहता हूँ पिलखवा उसी के पाल डूरी के थे आप सब की तालियां मेरे पूरवज के लिए उठे है जी रहे हो जिस कला का नाम लेकर जानते भी हो कि ये कैसे बची है सब भेता की जिस अतारी पर खड़े हो वो हमी बदनाम लोगों ने रची है इसलिए थोड़ा सा कष्ट सहिएगा थोड़ी समस्या सहिएगा लेकिन इस सदन में मैं अकेला ही दिया हूँ जब मिलेगी रोश्णी मुझसे मिलेगी हम आकरी लोग हैं हमें इसलिए इस विकार कर लीजिए कि इसके बाद ये नसल खत्रे में है जैसे जवाई बाद में त्विन तिन घंटे बैट के एक चीता ढूंडने निकलते हो ना हम उसी शब्द के जंगल के वो शेर हैं जिनको जिनको पदमशियां देकर आजकल काखजी बनाया जा रहा है तो इसलिए हमारी हिम्ण बढ़ाया रखिए अपनी तालियों से इसलिए हिम्ध बढ़ाया रखिया अपने समर्थर्थि आपके आकाओं आपके नेताओं आपके राजनेतिक दलों उनके खिलाब भी अगर हम बोलें तो इसलिए हमें सुनते रहिएगा कि भगवान न करें कभी वो आपके विपरीत हुए तब भी हम आपके साथ खड़े होकर उनके खिलाब बोल रहे होंगे इसी हिम्मत का एक नाम हिंदुस्तान में इसी हिम्मत को लेकर पढ़ने वाले एक कभी मेरे बहुत प्रियमित्र और कभी संभेलन के पिछले तीस वर्षों के अनवरत साथी वाई संपच सरल से अन्नोत करता हूं कि वे करपा पूरवक आएं आप दोनों हाथ उठाकर जोड़ लेकिन इनके मित्रों के दोस्तों के हाथ में कुछ है नहीं भीजा रहे है यहां से लिख करके ले जाएंगे वाँ कुछ और छपेग तो इनकी गलती नहीं है क्षेत्री ये पत्रकारी था आज भी अपना काम बहुत बड़ी हडंग से कर रही है चाहिए वो प्रिंट की हो लेकिन उपर से जैसे आदेश मिलते हैं फिर उस हिसाब से हेर फेर हो जाती है अक बार तीन चीजों के लिए पड़े जा रहे है बिजली कटोती उठावना और रासी फल वो धरम्यूग सापता है कि इंदुस्तान दिनमान सारी का समय आद करो नवा टाइम्स में किस तरह की खबरे राजिंद्र मातू किसे कैसे संपादकिये लिखते थे अब इनकी चलती नहीं भले लोगों की वरना तो कल करांती हो जाएगी पें जेम में टांक दिया कंदे पे कैमरा लगा दिया राद पीछे बांती है और हालाट ऐसे हैं कि कार्टून भी नहीं चाप सकते हैं अ नहीं है एक केशिट बजा देते हैं डीजल पेट्रोल हमारे हाथ में नहीं है रूपिया अंतरराष्ट ये कारणों से गिर रहा है महंगाई बेरोजगारी के लिए कॉंग्रेस जिम्मेदार है बाकी सारी समस्या है नहरू छोड़ गे फिर भी कोई दिक्कत हो तो पाकिस्त पाकिस्तान पर क्या महबत की बढ़िया नजम सुनाई है अलांकि किसी जमाने के फास्ट बोलर रहे इमरान खान अभी अभी चले गए सब जाएंगे कुर्षियां सब की जाएंगी चाहे कोई कितनी भी तेज भेंकता हो महबत की बात करिये देश दुनिया महबत से चलती है जब जंगल में आग लगती है तो नहीं तो वो बर्गत बसते हैं जो हवा को आधी में बदलते हैं और नहीं वो बास बच पाएंगे जो आप सी रगड़ से चिनगारी पैदा करते हैं मूल मुद्दों से ध्यान हटाने की बाते की जा रही है और कुछ नी तो जटका और हलाल का ही मुद्दा जबकि बक्रिया की कोई रजामंदी नहीं पूछ रहा है इसे कहते है यसे कहते हैं जंग वह किसी जमाने में सोन्या जी के माइक के कभी बात था अब धरमस्तलू के माइक कभी बात आगे कन्यालाल सेठिया जी की कविता की तीन पंक्तियां तीन पंक्तियों की कविता है ये माईग लगाने वाले सुन ले हैं कि मोन प्रार्तनाय शिक्र पहुंसती है इस्वर तक क्योंकि वो मुक्त होती है शब्दों के भार से रिगवेज से चले थे अनुमान 40 अतक आगे और तालिवाली बजाते रहो वरना हम कवियों को भी आता है अनुमान 40 जिने अपने घर में संभिधान पढ़ना चाहिए वो दूसरों के घर के सामने अनुमान 40 अपढ़ना चाहिए ताजुक देखो जो काम अनुमान जी ने खुद लंका में नहीं किया वो अनुमान 40 अंदुस्तान में कर रहा है इन चीजों से कुछ हासिल होने वाला नहीं है मुझे दरंबीर भारती का एक नाटक है अंधा यूग उसका एक द्रश्य याद आता है डाक्टर साब आप सुनिये राम कथाएं करते हैं आप वो द्रश्य सुनिये देश काल परिष्टी पर इसे अच्छी टिपनी हो सकती नहीं हो सकती है सैयम जी कभी विधान सबा में बताईए आप इस बात को जनता को कैसे उल्जाया गया है युद का अठार्वा दिन दोपेर बात का समय धरत्राष्ट और गांदारी इंतजार कर रहें संजे का कि वो आकर के बताएगा कि दुर्योदन मारा गया कि जीवीत है दो प्रहरी पहरा दे रहें अचानक सन्नाटा बढ़ता है वातावरन भयावा होता है और अंधकार बढ़ने लगता है तो एक प्रहरी ने दूसरे से कहा पहले का प्रशनर दूसरे के जवाब पे आपकी तालियां मिलनी चाहिए राजमीती के तमाम लबादे उतार कर पहले प्रहरी ने कहा ये अंधकार अचानक बढ़ रा कैसे है जरा देखना तो तो दूसरा प्रहरी बोला अंधे राजा की प्रजा कहां तक देखे और इसमें ये भी बताईए कि इमर्जेंसी के टाइम में लिखा गया है और उस समय जो हालात थे उनसे भी लोग निप्टे धिरे-धिरे चीजें बदलें कि जो मूल-मुद्य-बुनियादी चीजें उनकी तरफ ध्यान जाना चाहिए मैं एक रचना आपको सुनाता है दो चीजें हैं प्रशासन के लोग बैठे हैं पूरा विश्व का नजारा आप देख लो पुत्तिन हो जिन्पिंग हो ट्रम तो खेर चले गए एर्दोगन हो बोलसोनारों हो वहां वाले हो या यहां वाले जनता को लगता है कि राजा का चुनाव वो करत हैं दरशल दस बारे मल्टिनेशनल कंपणियां मिलकर के जिसमें चावी वर देती हैं वो खिलोना चल पड़ता है दो चीजें हैं बाजार और बाजार वाद बाजार हर युक की जरूरत है दोनों में अंतर यह है बाजार का मतलब है जरूरत के हिसाब से चीजे बनाना और बाजारवाद का मतलब है चीजे बना करके जरूरत पैदा करने। क्या बात है वह जाहे किसी देश के चुनाव हो जाहे किसी देश के उपर आक्रमन हो। आप क्या सोचेंगे क्या पढ़ेंगे वो भी कहीं और से तै हो रहा है। मुन्सी प्रेमचंद की कहानी इदगाहा इसलिए पाठे क्रम से हटा दी गई कि आज में गाओं में मेले भरेंगे और हामिद अगर दादी के लिए चिम्टा मेले से खरीदेगा तो मल्टी नेशनल कंपनियों के ब्रांडेड चिम्टे ओनलाइन कैसे भी कि जा बात है वाह। हम थीखा बोलते हैं बुरा जरूर लगता है लेकिन चीजें किधर जा रही है उस तरफ भी धानते हो आप कि इसलिए नहीं चुनवाए तक्दीर ने तिनके कि जब बन जाए नसे मन तो कोई आग लगा दे हाहाँ मैं सहज रहता हूं जीवन में मुझे जैसा बताया डोक सा समस्या है वरना तो मेरी इमेज ऐसे बनादी जैसे में मोदी जी का विरोती हूं जबकि उन्होंने घंटों हमको सामने बैठ करके सुना है डोक्टर कुमार श्वास के संचालन में अमदाबाद में कितनी बार कभी उन्होंने इस तरह का नहीं क्या कूब व्यंक कि अमने ले मैं ऐसे हालातों से दोचार होता रहता हूं दोजार उन्नीश में जब चुनाओं में बढ़त मिली हमारे आदनी मोदी जी को तो मेरे पास ये गुजरात से फोन आया सची घंटना है बोले और सुनाओ क्या हाल चाल है मैं जान रहा था कि मैं व्यंक करता हूं ये उस पर व् अलचाल है मैंने का अलचाल ठीक है और सुनाने का पैसा लेते हैं आप लोग भी उल्जा मत करो वो होमवर्क देने के लिए छोड़े हूए है उल्जो मत फिर उसने दूसरी मिशाइल दागी बोलो फिर जीत रहे मोदी मोगा अच्छा आमको भी नया नी लिखना पड़ेग अभी एक इंकम टेक्स की अधिकारी मिल गए साथ प्रसासन के बड़े लोग या बैठें वो भी सच्चा किसा है उन्होंने मजाक में का बोलो संपा शरल जी सत्ता व्यवस्ता पर इतने तीखे व्यंग करते हो किसी दिर छापा वापा वाले भिजवा देंगे मैंने कहा सब हेगी हिंदी के लेखक के घर में लाइबरेरी में गबन के नाम पर मुन्सी प्रेम Channel के गबन उपनियास के अलावा क्या मिले गा और अगली बात पर तालियां बजाना जो मैं सहज रहता हूँ भीरी भी मैने का किसी उपर के दबाव में जबरदस्ती फंसाने की कोशिश करोगे तो हम भी बीजेपी जोईन कर लेंगे भाई कमाल है